का इंतिजार था वो फाइनली आ गया है उत्राखंड हाई कोट नैनिताल की और से एड़टाइजमेंट रिकूर्मेंट और पॉर्सनल असिस्टेंट 2023 का फॉर्म जो है रिलीज हो गया है पूरी डिटेल इस वीडियो में मैं आपके शार्च शेर करने वाला हूं तो मेरे साथ दावन तक बने रहेगा चलिए शुरू कर दें तो आप देख सकते हैं यह एड़टाइजमेंट है फॉर्म का ठीक है और यहां पर आप देख सकते हैं चलिए यह नंबर ओफ पोस्टेज है एप्लिकिशन आर इनवाइट फॉर्ड इलिजबिल कैंडिट आप देख सकते हैं ग्रेट पे लेवल एट की यह जॉब है ठीक है जहां पर 11 पोस्ट के लिए यहां पर भरति निकले हुए है पर्सनल अरसिस्टेंट ग्रूप सी की यह बरति है यहां पर आप देख सकते हैं एस्से के लिए यहां पर पांच पोस्टेः निकले हैं OVC के लिए तीन और OBC and for the EWS के लिए आपर 11 पोर्शन ने के लिए ठीक है चलिए बात करते हैं यहाँ पर जो है As all the posts are reserved category hence only the domicile permanent residence of उत्राखंड can able to fill that तो आप उत्राखंड के permanent registration है निवासी है कभी आप इस form को भर सकते हैं minimum 21 year and should not be more than 42 years तो आप देख सकते हैं 1 July 2023 को यहाँ पर जो है candidates की जो उम्र है minimum यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 year और maximum 42 years होनी चाहिए बाकि SCST जो भी other category की इसमें है बाकि इसमें आपको यहाँ पर छोड़ दी जाएगी जो government role है चलिए अब बात कर लेते हैं qualification को लेकर जो की काफी important है तो qualification की बात करें तो must possess a degree of a university established जैने की graduation आप यहाँ पर होने चाहिए कर personal assistant की हम बात करें जो कि लोग सेवा आयोक से आती ही तो उनमें सनातक नहीं मांगा जाता है उसमें 10 plus 2 मांगा जाता है लेकिन यहाँ पर है high court के लिए आपको सनातक मांगा गया है ठीक है आप सनातक कोई भी हो यहाँ पर उससे नहीं मतलब है ठीक है यहाँ पर bachelor degree होने चाहिए उसके लाव must possess good knowledge of English shorthand and type writing with minimum speed of 40 watts per minute ठीक उसके लाव जो की stroke याने की depreciation होने चाहिए आपका 12,000 होने चाहिए in English type writing and 100 watts in English shorthand dictation in per minute ठीक उसके लावा in case final marks obtained by two or more candidate are equal preference will be given to those having good knowledge of Hindi shorthand and type writing with minimum speed of 30 watts per minute corresponding 90,000 की depreciation per hour in Hindi typing type writing and 80 watts in Hindi shorthand dictation तो and good knowledge of computer operations का भी होने वाला चाहिए आपको ठीक है बाकि फिजिकल फिटनेस वगरा सब कुछ यहाँ पर ठीक है ठीक है बात करते हैं आप papers को लेगा यानि कि क्या यहाँ पर recruitment होने वाली है क्या तो यहाँ पर examination क्या होने वाला है for the assistant typing test will be conducted first and the candidate who will qualify in the typing test will only be allowed to appear in the shorthand test candidate qualified in the shorthand test will be allowed to appear in the return examination तो यहाँ पर साफ साफ जो है इस बार का पूरा pattern change कर दिया गया है इस बार सबसे पहले आपको यहाँ पर typing test देनी पड़ेगी उसके बाद आपको shorthand test देना पड़ेगा तब जाके यहाँ पर return test में आप बैठेंगे तो इससे 200 का है पहले return है फिर जाके typing test और shorthand है इस बार उने reverse में आगे हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको typing test होगा फिर shorthand होगा यहाँ पर 80 marks का return होगा ठीक है कुल मलाक है आप देख सकते हैं total 200 यहाँ पर marks होने वाले तो यहाँ पर table paper one होगा type test जो की qualifying nature का होगा किस तरह से होने वाला यहाँ पर आप देख सकते है तouse टू, पेपर टू, जो की शॉर्ट हेंड होने वाला है, टेस्ट किस तर्क से होगा, यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है, उसके अलावा यहां पर और भी यहां पर रिटेन टेस्ट की बात करें, तो यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर जो है detail में दे के रखा हुआ है ठीक है उसको आप अच्छी से पढ़ लेजे बात करते हैं return की जो 80 होने वाला है 80 marks का यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या कि यहाँ पर आएगा तो journal knowledge यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या कि हैं Indian history knowledge उत्राकन इसके लाव इंग्लीज लैंग्वेज यहाँ पर आएगा 40 marks का यहाँ पर 40 वो 40 है उसके लाव और अगर आप all posters are reserved category has the cut-off marks of return एक्जामेशन सेल विट 35 फॉर एस सी ओबी सी डबी यह निकि 35 marks आपको जो है OBC ठीक है schedule cast के लिए 200 इस तरह से EWS के लिए अगर आप physical handicap है तो यहाँ पर आपको कोई भी fees नहीं देनी पड़ेगी ठीक है उसके बाद अलावा form यह मैं आपको पहले बता दूँ यह form offline है तो आपको यहाँ पर form जो है भेजना है to self-address analog affixing postal stamp of 25 ठीक है 25 रुपे का यहाँ पर आपको भेजना है ठीक है कहाँ पर भेजना है तो यहाँ पर आप देख सकते है application for recruitment of personal यह आपके ऊपर application के ऊपर लिखना होगा उसके लागा the last date of submission duly completed application form through registered speed post यह आप देख सकते है जर्नल हाई कोड उत्तराखंड नहेंतार इतना 11 अगस्त दो हजार तेईस से आपको यहाँ पर पहले पहले ब्यू है यहाँ पर भेज देना है ठीक है वाकी नीचे चलते हैं यहाँ पर important है इसको आप अच्छे से पढ़ देख सकते ह हैं किस तरह से यहाँ पर इसको आपको भरना है मैं एक बार शॉर्ट में इसको आपको ब्रीफ कर देता हूँ आपको अपनी लेटिस्ट पासपोर्ट साइज फोटो लगानी यह application form में यह रॉल नमबर है यह office की यूज से बरेगा name of the candidate यहाँ पर आप दिख सक gender male female जो भी आप है उसके लाओ husband name father name address ठीक है उसके लाओ यहाँ पर आपको permanent address email address mobile number date of birth as on 17 2023 के दनी हो रही है are you citizen of India उसके लाओ for which category क्योंकि यह reserve category के लिए है तो आप चाहिए SC में हूँ OBC में हूँ आपको यहाँ उसके लाओ economic weaker section ठीक है उसके लाओ place of domicile किस state से हैं district से हालाकि यहाँ पर यह साफ साफ नोने अपने notification में लेखा है क्योल उत्राखंड के है तो पता नहीं यह state देने स से क्या मतलब हाँ district यहाँ पर यह जरूर दे सकते है ठीक है यहाँ पर ID proof marital status if married state whether you have more than one spouse having और not यह आपको लिखना है उसके लाओ education qualification के बाद आती है degree name of board university subject year grade of division और यहाँ पर percentile उसके लाओ अगर आपके पास experience है तो आप इसमें जो है show off कर सकते हैं उसके लाओ यहाँ पर सारी details और भी यहाँ पर भरने क्या कैस में आपने attach certificate आप यहाँ समें enclosure कर रहे है ठीक है यह सब यहाँ पर आपको details यहाँ पर submit करने है उसके लाओ declaration form भी है यह इसको भरना है उसके लाओ यहाँ पर आप देख सकते है यह admit card जो आपका आएगा उससे उसकी details भी आपको भरनी है name of the candidate, roll number यह आप छोड़ दीजीगा office use के लिए है उसके लाओ father name, gender, date of birth, ethics, latest photograph photo यहाँ पर आपको चिपकाने होंगे यहाँ पर आपको signature नहीं करने signature of issue authority, post name, claim, personal assistant यह वहा हमारे टेलेग्राम के group मिल जाएगा तो टेलेग्राम का link discussion box मैंने देखे रखा है आप उसको check out कर सकते हैं बाकि कोई भी questions है तो आप हमें पूछ सकते हैं बाकि वीडियो चलिए जिए तो लाइक कर देए और चैनल भी पहली आ रहा है तो subscribe करना मत भूलिएगा मिलता हो ने पोसिंग में जहींजे भारत जय उत्तर करें